स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। एंड इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में हम बात करने वाले हैं, कुछ इकोसिस्टम की रिगार्डिंग एंड कुछ प्रोडक्ट्स की रिगार्डिंग। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इकोसिस्टम की रिगार्डिंग। एंड यहाँ पर सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारे पेड प्रोडक्ट मार्केट में कमर्शियली लाइव होने वाले हैं, यानी कि सेलिंग का प्रोसेस यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है। तो onpassive का फोकस अब पूरी दुनिया के ऊपर है। पहले क्या था, जो हमारे अपडेट्स होते थे, जो कॉर्पोरेट अपडेट्स होते थे, वो केवल और केवल ओ फाउंडर बैक ऑफिस में ही पोस्ट किए जाते थे, वहीं पर आता था। लेकिन इस टाइम पे क्या है, बैक ऑफिस में भी आता है एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट इकोसिस्टम में आ रहा है। इकोसिस्टम यानी कि ओ ई एस वेबसाइट में आ रहा है, जो हमारा इकोसिस्टम है जिस पे हमारा फोकस है। तो इस टाइम पे onpassive का जो फोकस है वो इकोसिस्टम के ऊपर ज़्यादा है, यानी कि पूरी दुनिया के ऊपर है। जो हमारे इंटरनेट यूज़र हैं दुनिया के, तो उन पे onpassive का फोकस ज़्यादा है, राइट। केवल फाउंडिंग मेंबर्स के ऊपर नहीं है। हाँ, जो स्पेशल होता है, जो केवल और केवल फाउंडिंग मेंबर्स के लिए ही होता है, वो ओ फाउंडर बैक ऑफिस में ज़रूर आता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल जो हमारे डेली वेबिनार्स होते हैं, जो हमारे लीडर्स वेबिनार करते हैं, वो भी अपना वेबिनार का link O founder back office में वेबिनार के टाइम में पोस्ट करते हैं। And Peter sir summary post करते हैं। हमारे कुछ और भी लीडर्स हैं जो स्पेशल कुछ मैसेज होता है वो भी ओ फाउंडर में अपडेट के टाइम में पोस्ट करते हैं, राइट। तो कुछ ऐसे ही अपडेट हम सभी के लिए ओ फाउंडर बैक ऑफिस में आ रहे हैं और आते रहेंगे। और कॉर्पोरेट यानी कि कंपनी की तरफ से कुछ पॉपअप वगैरह आते रहते हैं, राइट। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट्स अब हमारे इकोसिस्टम में आ रहे हैं और आएंगे, क्योंकि onpassive का फोकस पूरी दुनिया के ऊपर है, इंटरनेट यूजर्स के ऊपर है, केवल और केवल फाउंडिंग मेंबर्स के ऊपर नहीं है। I hope ये पॉइंट आप समझ पा रहे होंगे, राइट। तो आप इकोसिस्टम पे ज़्यादा फोकस कीजिए, वो फाउंडर पर भी रखिए, लेकिन इकोसिस्टम पे ज़्यादा फोकस कीजिए, क्योंकि अपडेट्स जो कंपनी की तरफ से अपडेट्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं कि इकोसिस्टम में ही आएंगे। तो इकोसिस्टम पे ज़्यादा फोकस करिए फ्रेंड। I hope ये पॉइंट आप लोग समझ गए होंगे। एंड मार्केट प्लेस को आप लोग चेक करते रहिए, क्योंकि जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं, चाहे वो ट्रायल के लेवल पे हैं या फिर और किसी चीज़ के लेवल पे हैं, तो वो आपको मार्केट प्लेस में ज़रूर दिखेंगे। तो उसको भी आप लोग चेक करते रहिए। पूरा फोकस यानी कि अपना पूरा फोकस बना के रखिए इकोसिस्टम पे, हर एक फीचर पे फोकस बना के रखिए, क्योंकि सारी चीज़ें इकोसिस्टम से ही, हम सभी जानते हैं कि जो भी प्रोसेस हमें करना है, चाहे वो प्रोडक्ट को बाय करने का हो, सेलिंग का हो, राइट, केवाईसी का हो, जितना भी प्रोसेस है आगे का, अभी से लेके आगे तक का, सारा फोकस कहाँ पे हमारा हमारा फोकस है इकोसिस्टम है, क्योंकि इकोसिस्टम के जरिए ही ये सारी चीज़ें हम करने वाले हैं। तो पूरा फोकस हमारा इकोसिस्टम के ऊपर है, इसलिए इकोसिस्टम को ज़्यादा ध्यान रखिए फ्रेंड, ठीक है ना। I hope ये पॉइंट आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन मेरे पास आ रहा था एनडीए की रिगार्डिंग। एनडीए की रिगार्डिंग जो हमारे नए यूज़र हैं, जो ज्वाइन होते हैं इकोसिस्टम में वो एनडीए साइन करते हैं, सबको एनडीए साइन करना होता है एफिलिएट लिंक जनरेट करने के लिए, राइट। तो जब वो एनडीए साइन करने जाते हैं तो इस टाइम पे आई थिंक कुछ दिन से, आई थिंक तीन चार या पाँच दिन हो गए होंगे लगभग ऐसे कुछ। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जब वो साइन करते हैं, अपना सिग्नेचर करते हैं बॉक्स में, तो बॉक्स हल्का सा छोटा हो गया है, ठीक है ना, मैंने अभी चेक किया है तो बॉक्स हल्का सा छोटा हो गया है। और जब वो सिग्नेचर करते हैं तो सिग्नेचर तो यहाँ पे करते हैं लेकिन दिखाई वहाँ पे देता है, यानी कि कुछ दूर पे दिखाई देता है। जो सिग्नेचर होता है वो कुछ दूर पे दिखाई देता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कर रहे हैं तो सिग्नेचर दिखाई देता है उनको वहाँ पर। तो ये एक टेक्निकल इशू है और इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी सपोर्ट टीम को मेल कर दिया था, रिप्लाई भी आ गया था और उनको मालूम भी चल गया है। आई होप कि ये बहुत ही जल्द ओके हो जाएगा फ्रेंड। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं कि सिग्नेचर हो नहीं रहा, सिग्नेचर हो रहा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। और यहाँ पे एक, एक पॉइंट आपको बता दूँ कि अगर आप सिग्नेचर करना ही चाहते हैं तो यहाँ पे एक काम कर सकते हैं कि अगर आप फिंगर से, अगर मोबाइल के ज़रिए कर रहे हैं, मोबाइल फ़ोन पर कर रहे हैं, मोबाइल डिवाइस पर कर रहे हैं, और अगर आप फिंगर के ज़रिए कर रहे हैं तो बिना फिंगर उठाए आप सिग्नेचर करते रहिए। आई होप कि आप सिग्नेचर कर पाएंगे। या फिर अगर आप सिग्नेचर कर रहे हैं, फिंगर उठाकर आप एक एक अक्षर टाइप करते हैं, एक एक वर्ड आप टाइप करते हैं, कैपिटल लेटर में टाइप करते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा कि एक वर्ड टाइप करने के बाद दूसरा वर्ड अगर टाइप करना है तो थोड़ा सा आगे करके टाइप कीजिए, तीसरा वर्ड टाइप करना थोड़ा सा आगे करके टाइप कीजिए। इससे क्या होगा, आप वर्ड को आसानी से टाइप कर पाएंगे, लेकिन आप छोटा ही टाइप कर पाएंगे। अगर आपका लॉन्ग नेम है, फॉर एग्जांपल सूरज कुमार सिंह, इतना लंबा नेम है, तो आई थिंक पूरा आप नहीं टाइप कर पाएंगे, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप सूरज ही टाइप करके सिग्नेचर कर दीजिए। जो भी आपका रियल सिग्नेचर है, जो आप हर जगह से सिग्नेचर करते हैं, वही सिग्नेचर आप टाइप करके सेव कर सकते हैं। या फिर अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए, टेक टीम को पता चल गया, मैंने ऑलरेडी टिकट रेस कर दिया था तो उनको पता चल गया है। आई होप कि ये बहुत ही जल्द ओके हो जाएगा एंड आप अच्छे से सिग्नेचर कर पाएंगे जैसे हम लोगों ने पहले किया है, ठीक है। और यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन मेरे पास आ रहा है इकोसिस्टम के रिगार्डिंग कि इकोसिस्टम में एंड ओ फाउंडर बैक ऑफिस में सेलेक्ट लैंग्वेज का ऑप्शन नहीं आ रहा है। यानी कि अगर हम बैक ऑफिस को जिस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहें, बैक ऑफिस के अपडेट को या फिर इंफॉर्मेशन को जिस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहें, तो ट्रांसलेशन का ऑप्शन नहीं आ रहा है सेलेक्ट लैंग्वेज का, राइट। हिंदी हो गया, मराठी हो गया, कोई भी लैंग्वेज हो गया तो नहीं आ रहा है। हाँ, मैंने भी चेक किया है, आई थिंक काफ़ी दिन हो गया नहीं आ रहा है। और इसके रिगार्डिंग मैंने मेल भी किया था टीम को, टेक टीम को, सपोर्ट टीम को, और उनका रिप्लाई भी आया था कि उसके ऊपर काम कर रहे हैं। आई होप कि नेक्स्ट अपडेट में वो सारी चीज़ें ओके हो जाएंगे एंड सेलेक्ट लैंग्वेज का ऑप्शन आपको ज़रूर दिखाई देगा। तो ये एक प्रॉब्लम है, मतलब टेक्निकल इशू है, मे भी कुछ यहाँ पे दिक्कत होगी तो ओके ओके वो ऑटोमेटिक ओके हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड। लेकिन इस टाइम पे जब तक सेलेक्ट लैंग्वेज का ऑप्शन बैक ऑफिस में या फिर इकोसिस्टम में नहीं आता है तब तक आप गूगल ट्रांसलेटर या और जो हमारे एप्लीकेशंस हैं उनका आप यूज़ कर सकते हैं ट्रांसलेट करने के लिए, कोई भी इंफॉर्मेशन ट्रांसलेट करने के लिए। येस्टरडे अनूप सर का क्यूएनए सेशन चल रहा था, सो वहाँ से मैंने दो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को नोट किया जिसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि पेड प्रोडक्ट लाइव होने के बाद और ट्रैफिक पैकेज जो हम सभी जानते हैं ऑटोमेशन सिस्टम के लिए आएगा ट्रैफिक पैकेज, तो ट्रैफिक पैकेज आने से पहले जैसे हमारा पेड प्रोडक्ट लाइव हो जाता है मार्केट में, कमर्शियली लाइव हो जाता है, तो पेड प्रोडक्ट लाइव होने के बाद और ट्रैफिक पैकेज आने से पहले क्या हम इसको डिजिटली प्रमोट कर सकते हैं ONPASSIVE को, क्या हम अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं? यहाँ पे अनूप सर ने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया था और मैं भी आपको बताना चाहता हूँ, यस डेफिनेटली आप कर सकते हैं फ्रेंड, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप ऑफलाइन, फिजिकली, डिजिटली जिस तरीके से करना चाहें उस तरीके से आप कर सकते हैं। अगर आपका कोई पर्सनल वेबसाइट है, अगर आपका यूट्यूब चैनल है, अगर आप ईमेल मार्केटिंग करना जानते हैं, WhatsApp marketing, Facebook marketing, Instagram marketing, right, बहुत सारे मार्केटिंग के तरीके होते हैं। यूट्यूब पेड एडवर्टाइजिंग होता है, राइट, पेड प्रमोशन करवा सकते हैं यूट्यूब पर। तो बहुत सारे तरीके होते हैं डिजिटली जो आप डिजिटली अच्छे तरीके से, यानी कि जो ONPASSIVE का रूल एंड रेगुलेशन है, जो टर्म एंड कंडीशन है, उसी हिसाब से पोस्ट वगैरह बना के जो भी आप रील्स अगर बना सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पे, जहाँ भी आप बना सकते हैं, यूट्यूब पर बना सकते हैं, तो जिस तरीके से आप डिजिटली करना चाहें आप कर सकते हैं, लेकिन कंपनी के रूल एंड रेगुलेशन को ध्यान में रख के, टर्म एंड कंडीशन को ध्यान में रख के अच्छे तरीके से प्रोफेशनल लगना चाहिए। जो भी आप प्रमोशन करें आ, सोशल मीडिया पे, प्रोफेशनल लगना चाहिए आपका पोस्ट। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आया था कि अगर हम ONPASSIVE के प्रोडक्ट को यूज़ नहीं करते हैं तो इससे क्या कोई दिक्कत होगी? तो I think मैंने इसके रिगार्डिंग पहले भी आपको बताया था, मैं अगेन रिपीट कर देता हूँ। जो हमारे नए यूज़र हैं जिन्होंने अभी रिसेंटली ONPASSIVE इकोसिस्टम में रजिस्ट्रेशन किया है, हो सकता है उनको मालूम ना हो, कन्फ्यूजन हो, डाउट हो, तो यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ कि ONPASSIVE के किसी भी पेड या फिर फ्री प्रोडक्ट को यूज़ करना कंपलसरी नहीं है फ्रेंड। ये आपकी इच्छा है, उसको आप यूज़ करते हैं कि नहीं करते हैं। आने वाले टाइम में ऐसा ने बताया है, अपडेट दिया है, आने वाले टाइम में अगर आप फ्री प्रोडक्ट को यूज़ करेंगे या फिर इकोसिस्टम में जो भी आप यहाँ पे चीज़ें करेंगे, एक्टिविटी करेंगे, चाहे वो पेड प्रोडक्ट हो गया, चाहे वो आपका फ्री प्रोडक्ट हो गया, फिर किसी को मेल करना हो गया, या फिर आप इकोसिस्टम में समय बिता रहे हैं, किसी प्रोडक्ट को यूज़ करें उसमें समय बिता रहे हैं, तो यहाँ पे जितनी भी एक्टिविटी आप करेंगे इकोसिस्टम में, तो आने वाले टाइम में क्या होगा कि आपको कुछ फ्री क्रेडिट मिलेंगे। यहाँ पे क्रेडिट मिलने का सिस्टम अभी स्टार्ट नहीं हुआ, लेकिन आने वाले टाइम में स्टार्ट हो जाएगा, वो आपको मिलेगा अगर आप इंगेज रहते हैं ONPASSIVE इकोसिस्टम के साथ तो, राइट। पहला चीज़ तो ये है। तो यहाँ पे यूज़ करना या ना करना ये आपकी चॉइस, अगर आप करते हैं तो आपको यहाँ पे बेनिफिट ज़रूर होगा फ्रेंड्स, ठीक है। और अगर पेड प्रोडक्ट की बात करें, अगर आप पेड प्रोडक्ट को बाय करके रीसेलर बन जाते हैं, अपना सेलिंग का प्रोसेस स्टार्ट कर लेते हैं, तो जिस पेड प्रोडक्ट को आपने बाय किया है, ज़रूरी नहीं कि उसको आप यूज करें, ज़रूरी नहीं है कि आप उसको यूज़ करें। अगर वो प्रोडक्ट आपके यूज़ के लायक है, अगर आप यूज़ करना चाहते हैं, अगर आपको ज़रूरत है यूज़ करने की, सो डेफिनेटली उसको आप यूज़ कीजिए, क्योंकि आपने उसको परचेज़ कर लिया है, कोई दिक्कत नहीं है, उसको आप यूज़ कीजिए। लेकिन अगर आपको ज़रूरत नहीं है यूज़ करने की तो कोई दिक्कत नहीं है, ज़रूरी नहीं कि आपने परचेज़ कर लिया तो उसको आप यूज़ करें, नो, ऐसा कोई भी ज़रूरी नहीं है फ्रेंड। आपने उसको परचेज इसलिए किया ताकि आप उसको रीसेल करके कमीशन जनरेट कर सकें, इतना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर किसी को ज़रूरत पड़ेगी तो डेफिनेटली वो यूज़ करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आई होप ये सभी पॉइंट आप सभी को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड को शेयर कर दीजिएगा, एंड चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।